में आप लोग का स्वागत है। देखो, ये वीडियो ना मैं सिर्फ डेडिकेटेड ANION VS CATION के कंसेप्ट को समझाने के लिए बना रही हूँ। किसके लिए बना रही हूँ? ANION VS CATION के कंसेप्ट को। कितनी बार बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और कोई उन्हें लगता है कि अगर ANION VS CATION में डिफरेंस आ गया तो लिखेंगे क्या। सबसे पहले तो हम कंसेप्ट समझ लेते हैं कि अनायन होगा क्या और कटायन होगा क्या, फिर उसके बीच का हम डिफरेंस देखेंगे। सबसे पहले देखो अनायन क्या होता है। अनायन होते हैं, एक चीज़ याद रखना, अनायन पे नेगेटिव चार्ज होता है, कटायन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। ठीक है, ये मेरा नेगेटिव है and this one is your positive. Negative पे माइनस, चलो लिख देती हूँ इन एनी केस। देखो ये इन पे नेगेटिव चार्ज होता है और ये पॉजिटिव चार्ज वाले होते हैं। ठीक है, कितने बड़े बड़े बच्चे भी अनायन कटायन में आके कंफ्यूज हो जाते हैं, तुम लोग नहीं हो ना, अच्छे से समझ लो, छोटी सी वीडियो है। तो देखो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ये बात समझ गए कि मैम अनायन नेगेटिव है और कटायन पॉजिटिव है, वी गॉट इट। थोड़ा सा और समझाओ। देखो बिल्कुल अनायन के पास, लुक here, हम ऐसे देखते हैं, अनायन मैं लेती हूँ कोई नेगेटिव चार्ज, ऑक्सीजन लेती हूँ। ऑक्सीजन कौन से नंबर पे आता है? ऑक्सीजन आठवें नंबर पे आता है। ओके, एक से ट्वेंटी तक एलिमेंट्स याद होने चाहिए। नाइन्थ क्लास से इसकी शुरुआत हो जाती है सीबीएसई सिलेबस में। नाइन्थ, टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ में अगर तुमने साइंस ली तो ये तो मैंडेटरी है, तुम्हें याद होना चाहिए। एक से बीस तक, और आप नाइन्थ में हो तो ज़रूर याद कर लेना, टेंथ में हो तो याद होने चाहिए, एक्सपेक्टेड होता है। इलेवन ट्वेल्थ में साइंस ले रखी है तो याद है। ठीक है, अब ऑक्सीजन आठवें नंबर पे आता है। मैं ऑक्सीजन को अगर तोड़ूं, मैं इसकी कन्फिग्रेशन करूं बेस्ड ऑन वो जो मैंने नाइन्थ क्लास में सीखी थी, ठीक है, बोर्स रूल के हिसाब से दो और छः हुआ। ठीक है, और हम एक चीज़ जानते हैं कि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? आठ। सबको अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है। तो जब भी आउटर मोस्ट शेल में छः है तो ये क्या करेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन किसी से गेन कर लेगा। तो जो इलेक्ट्रॉन गेन करता है उस पर नेगेटिव साइन आ जाता है। कैसा साइन आ जाता है? नेगेटिव। और क्या बन जाता है वो? अनायन बन जाता है। क्या बन जाता है? अनायन। इसलिए ऑक्सीजन पे टू माइनस का साइन रहता है, ओ टू टू माइनस का साइन रहता है। गॉट it? अनायन पे नेगेटिव होता है। थोड़ा सा और बताऊँगी अभी। देखो कटायन के बारे में भी सुन लेते हैं। कटायन मैंने तुम्हें बोला कि चलो तुम आ, क्या कहते हैं, सोडियम पे आ जाते हैं। सोडियम कौन से नंबर पे आता है? फटाफट इलेवेंथ नंबर पे आता है। कन्फिग्रेशन करो, पहले में दो आते हैं, दूसरे में आठ आते हैं। अब कितने, आठ दो दस हो गए, एक बच गया ना, आखिरी में एक लगा दिया। तो अब ये क्या हो गया, एक मिनट जस्ट, हाँ जी, तो ये हो गया। अब देखो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास दो ऑप्शन है, या तो कोई इसको साथ दे दे या कोई इसका एक ले ले, या तो कोई इसको साथ दे दे या कोई इसका एक ये ले ले। तो साथ देने में ना बहुत एनर्जी लगती है, वो इम्प्रैक्टिकल बात होती है, वो नहीं देता कोई भी इसको सेवन इलेक्ट्रॉन, रादर ये अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है। तो जब डोनेट कर देता है तो उस पर पॉजिटिव साइन आ जाता है। कैसा साइन आ जाता है? पॉजिटिव। अब इसको याद करने का तरीका ऐसे देखते हैं कि देखो हाँ, इसको याद करने का तरीका देखो कि जो किसी की हेल्प करेगा, जो किसी को कुछ दे देगा, तो हमारे दिमाग में उसके लिए इमेज क्या रहती है, पॉजिटिव रहती है, है ना। और जो हमेशा कुछ हमसे माँगता रहता है, हमेशा एक्सपेक्ट करता है कि हम ही उसको दें, तो हम ऐसे लोगों से थोड़ा दूर अपने आप ही होने लग जाते हैं। तो ऐसे ही याद रखना, अनायन जो होता है ना वो इलेक्ट्रॉन लेता है, इसलिए वो उसका नेगेटिव कैरेक्टर है, और कटायन इलेक्ट्रॉन देता है, वो डोनेट कर देता है अपने इलेक्ट्रॉन, इसलिए उसका पॉजिटिव कैरेक्टर है। मेरे को ये चीज़ ऐसे ही याद रही कि कटायन जो, जो लोग हमेशा कुछ देने के लिए होते हैं, हेल्प करने के लिए होते हैं, वो हमेशा पॉजिटिव लोग होते हैं हमारी लाइफ में। जो हमेशा एनर्जी सक कर लेते हैं, हमसे हेल्प लेते रहते हैं, एक्सपेक्ट करते रहते हैं हम उनके लिए कुछ करें, वो नेगेटिव कैरेक्टर में आ जाते हैं। तो अनायन का कैरेक्टर नेगेटिव था, कटायन का कैरेक्टर पॉजिटिव था। कटायन का एग्जाम्पल सोडियम था, अनायन का एग्जाम्पल ऑक्सीजन है। थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं, एक और शीट ऐड करती हूँ। हाँ जी, देखो अब कौन कटायन बनाएगा कौन एनायन, इसके लिए मैं तुम्हें एक ट्रिक बताती हूँ बच्चों, याद रखना। जब आउटर मोस्ट शेल में, आउटर मोस्ट शेल में, ध्यान से सुनना, जब आउटर मोस्ट शेल में एक, दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो हमेशा क्या करते हैं, डोनेट करते हैं। क्या करते हैं, डोनेट करते हैं। मतलब वो क्या बनाएँगे, वो हमारा कटायन बनाएँगे। क्या बनाएँगे, कटायन। एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है, जैसे सोडियम इलेवेंथ नंबर पे था, तोड़ा इसको दो आठ एक बना, Na plus बना, ठीक है। मैग्नीशियम ट्वेल्थ नंबर पे था, तोड़ा इसको दो आठ दो, आठ दो दस बारह, ठीक है। सबसे पहले में दो आएँगे, फिर आठ आएँगे, फिर ये आगे बढ़ना। तो अब इसकी, इसने दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिए ना, तो ये एम जी टू प्लस बन गया, ठीक है। तो ये तुम्हारे थे, जब आउटर मोस्ट शेल में एक दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो हमेशा क्या करता है, वो हमेशा वो डोनेट करता है। वेयर एज जब आउटर मोस्ट शेल में, अब हम आगे तीसरा केस देखते हैं। देखो जब आउटर मोस्ट शेल में, आउटर मोस्ट शेल में चार, देखो चार पाँच छः या सात, ये चार केस होंगे तो क्या करेगा, वो हमेशा इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा और क्या बन जाएगा, अनायन बन जाएगा। क्या बन जाएगा, अनायन बन जाएगा। गॉट it? एक बार फटाफट रिवाइज कर लेते हैं अनायन कटायन कंसेप्ट। हमने पढ़ा अनायन के पास नेगेटिव चार्ज होता है, कटायन के पास पॉजिटिव चार्ज होता है। एग्जाम तो अनायन हमेशा इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं, ए से एक्सेप्ट, ए से अनायन। कटायन हमेशा इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, ठीक है। अब इसका कोई लॉजिक नहीं है, ए से वो वाला तो मैंने रिलेट कर दिया, ए से अनायन और ए से एक्सेप्ट, सी से वाला कुछ नहीं है। देखो तो जिसके आउटर मोस्ट शेल में एक दो तीन होंगे वो डोनेट कर देगा, जिसके आउटर मोस्ट शेल में चार, पाँच, छः, सात होंगे और इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा। एक फटाफट एक पेज और में अनायन कटायन का डिफरेंस देख लेते हैं, ठीक है। कभी कभी क्वेश्चन आ गया स्कूल में तो तुम कैसे लिखोगे, यहाँ पे अनायन लिखते हैं, यहाँ पे कटायन लिखते हैं। देखो पहला डिफरेंस क्या है, अनायन हमेशा इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है, तुम इसे स्टेटमेंट में लिखना, मेरे पास इतनी स्पेस नहीं है, और ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, गॉट इट, ठीक है। इन और फिर उसके बाद इन दे कैरीज, ये कौन सा चार्ज कैरी करते हैं, कैरीज नेगेटिव चार्ज, और ये कौन सा चार्ज कैरी करते हैं, ये कैरी करते हैं पॉजिटिव चार्ज। कैसा चार्ज, पॉजिटिव चार्ज। तीसरे में एग्जाम्पल लिख देना इसका, आ, इसका example O two two minus, ठीक है, एन थ्री माइनस, ये सारे। और इसका, इसका एग्जाम्पल क्या लिखोगे, इसका एग्जाम्पल लिखना, हम कटायन है ना, तो N A plus A L three plus, got it. चलो।